नमस्कार, मैं हूँ आलोक जोशी और आप देख रहे हैं बिज अड्डा। और बिज अड्डा में आज खबर भारत के शेयर बाज़ार की और भारत के शेयर बाज़ार यानी पूरे भारत की इकोनॉमी को, जिसके जो अंतर्राष्ट्रीय निवेशकों की नज़र से भारत की इकोनॉमी का रिफ्लेक्शन इसी में होता है कि वो भारत के शेयर बाज़ार को कैसे देख रहे हैं। तो एक बड़ी ग्लोबल ब्रोकरेज है Nomura, वो कह रही है परे हट चाइना, अब वक्त आ गया है India का, यानी step aside China, this decade belongs to India. वो कह रहे हैं अगले दस साल अब भारत का वक्त है, भारत का दशक है। और अब चीन ने बहुत लंबा समय देख लिया, पिछले कई दशकों से चीन एक लंबी तेज़ी देखता आ रहा है, इकोनॉमिक ग्रोथ देखता आ रहा है, लेकिन अब उसकी कॉम्पिटिटिव एडवांटेज, कंपैरेटिव एडवांटेज जो है वो कमज़ोर हो रही है। और दुनिया भर की जो बड़ी कंपनियाँ हैं अब वो देख रही हैं कि यहाँ से हटें तो कहाँ जाएँ। और ख़ास तौर पे क्योंकि वजह क्या है कि तमाम बड़ी कंपनियाँ, चीन को फैक्ट्री ऑफ द वर्ल्ड कहा जाता है, तो चीन में तमाम दुनिया की बड़ी कंपनियों ने अपनी फैक्ट्रियाँ लगा रखी हैं, बहुत बड़े मेगा फैक्ट्री जिसको कहते हैं। आज की तारीख में तो अब गीगा फैक्ट्री की बात होने लगी है, लेकिन चीन ने बहुत बड़ी बड़ी फैक्ट्रियाँ लगा रखी हैं। और अब ऐसा लग रहा है उन कंपनियों को कि अब हम चीन पे कुछ ज़्यादा डिपेंडेंट हो गए हैं, चीन के भरोसे हो गए हैं, कुछ गड़बड़ हो जाए तो हमारा पूरा कारोबार दुनिया भर का बिगड़ सकता है। और ये वजह है कि अब वो बाकी दुनिया में देख रहे हैं। एक अभी चाइना प्लस वन पॉलिसी की बात कुछ समय पहले हुई थी कि चीन में भी रखेंगे, कहीं और भी ले जाएँगे, लेकिन कहीं और जब ले जाएँगे तो कहाँ ले जाएँगे, ये प्रश्न है जिसको ध्यान में रख के वो कंपनियाँ जब देख रही हैं तो उनको भारत और साउथ ईस्ट एशिया के दूसरे राज्य, यानी दक्षिण पूर्व एशिया के दूसरे जो देश हैं वो दिखाई पड़ रहे हैं। और इनको अब कह सकते हैं कि ये दूसरी एशिया में अब ये नई उड़ान भरने वाले देशों के तौर पे, नई उड़ान भरने वाली इकॉनमीज़ के तौर पे इनको देखा जा रहा है कि साहब एकदम राजहंस के अंदाज में उड़ते हुए चलेंगे। और ये अगले दस साल तक के लिए एक बड़ा तगड़ा ग्रोथ का फेज ला सकती है, ये Nomura की रिपोर्ट कह रही है। और उनका कहना क्या है कि एक ये वक्त है, India का टाइम आ गया है, कंपैरेटिव एडवांटेज है, और भी बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो इस बात को सपोर्ट करते हैं कि भारत अब दुनिया में सबसे तेज़ी से बढ़ने वाली इकोनॉमी है। इसको एक तरह से कह सकते हैं कि पंख लगने वाले हैं। तो और इसके साथ साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज दूसरे हैं। Nomura का कहना है कि वो अब 2023 में ख़त्म होने वाले साल यानी 2022-23 से लेके एफ वाई थर्टी जिसको कहते हैं उनतीस तीस वित्त वर्ष तक, ये 2022 से 2030 के बीच 6.6 परसेंट का सी ए जी आर, आठ नौ साल लगातार साढ़े छः परसेंट से ऊपर का ग्रोथ रेट भारत दिखाएगा। तो ये उनका कहना है कि 2009-10 के बाद से ये सबसे स्ट्रांग परफॉर्मेंस होगी ग्रोथ की, और अगर इस रफ्तार पे ये बढ़ता है तो फिर भारत इकोनॉमी में तेज़ रफ्तार से बढ़ते हुए देश के तौर पर चीन को रिप्लेस कर देगा। चीन को हम जनसंख्या में, आबादी में पहले ही रिप्लेस कर चुके हैं, आपको पता है। और अब Nomura का कहना है कि भारत अपना फुल ग्रोथ पोटेंशियल अनलॉक करने की तैयारी में है, क्योंकि पहले ही कोविड नाइन्टीन के महामारी और उसके साथ जो आर्थिक संकट आया उससे उबरने के मामले में भारत दुनिया की सारी बड़ी इकोनॉमीज में सबसे तेज़ रफ्तार से बढ़ रहा है और इसीलिए अब भारत की इस उड़ान के लिए ज़मीन तैयार है, स्टेज तैयार है। और ये जो मैं बार-बार उड़ने वाले हंस की बात कर रहा हूँ, तो फ्लाइंग गीज ये एक टर्म है जो एक जापानीज इकोनॉमिस्ट का नाम है अकामात्सु ने 1930 में कॉइन किया था, जिस वक्त उन्होंने ये कहा था कि अब आने वाले वक्त में एशियन इकोनॉमीज, एशियाई देश दुनिया की इकोनॉमी को लीड करेंगे। और आपको पता ही है कि तब जापान ने अचानक स्पीड दिखाई थी, वक्त के साथ जापान ठंडा पड़ गया, धीमा पड़ गया, लेकिन फिर साउथ कोरिया, हांगकांग, सिंगापुर ये सब आगे बढ़े और उसके बाद वो ठंडे पड़े, चीन ने वो जगह ले ली और अब 2023 आ गया है और Nomura का कहना है कि अब चीन का जो लो कॉस्ट कंपैरेटिव एडवांटेज था वो ठंडा पड़ रहा है, उसकी, उसके जो दम है वो कम हो रहा है और इस वजह से अब भारत बहुत एडवांटेजियस पोजीशन में है। और भारत के साथ Indonesia और फिलीपींस, इन दो देशों का जिक्र कर रहा है Nomura की ये रिपोर्ट। और इसका मतलब क्या होगा? दूसरी तरफ एक चीज़ और है उसी रिपोर्ट में ये भी कहा जा रहा है, सिर्फ वो हम इसको सुन के कहें, दूसरी तरफ वो कह रहा है कि Indian market में नियर टर्म में, यानी कि बहुत नज़दीकी नज़रिए से आप थोड़े समय के नज़रिए से देखते हैं तो बहुत लिमिटेड अपसाइड है, लेकिन साथ में कहता है बाय द डिप्स, यानी कि जब आपको कम दाम पे, जब बाजार में गिरावट दिखे तो खरीदारी कीजिए। और जब Nomura ये कहता है, और Nomura साथ में और कह रहा है कि वो एक्सपोर्ट वाली कंपनियों के भरोसे नहीं, आप डोमेस्टिक ओरिएंटेड सेक्टर्स पे ध्यान दीजिए, ऐसे कारोबार जो भारत के अपने कंजम्पशन पर, भारत में अपने कारोबार के भरोसे खड़े हैं। पूरी कहानी मैंने अभी बताई आपको कि दुनिया की बड़ी कंपनियां कहाँ कहाँ फैक्ट्री लगाएंगी। उन दुनिया की बड़ी कंपनियों को भी भारत में फैक्ट्री लगाने की नौबत क्यों आ रही है, सोचना चाहिए। एप्पल अगर आईफोन का प्लांट भारत में लगाना चाहता है तो वो इसलिए कि भारत में उसकी बहुत बड़ी बाजार है और जो बाजार भारत में है उसी पर Nomura की नज़र भी है और इसका कहना है कि आप भी वहीं देखिए और ऐसे शेयर्स देखिए जिनके वैल्यूएशन को लेकर आपको चिंता नहीं होती है, जिनका वैल्यूएशन कंफर्टेबल दिखता है। तो ये Nomura जब ये कह रहा है, इसका अर्थ ये नहीं है कि वो आपको कह रहा है बाय ऑन डिप्स, इसका अर्थ ये है कि वो अपने आप को कह रहा है बाय ऑन डिप्स। वो खुद अपना पैसा, अपने इन्वेस्टर्स का पैसा लगाने की, के लिए ये स्ट्रेटजी अपनाएगा और आप इससे कुछ सीख सकते हैं, आप इसको एमुलेट कर सकते हैं या इसकी कॉपी कर सकते हैं, मैं नहीं कहूँगा, लेकिन इससे आपको भारत की अर्थव्यवस्था के बारे में एक बड़े विदेशी निवेशक का नज़रिया पता चलता है और इससे अगर आप अपनी पढ़ाई लिखाई और अपने अध्ययन के साथ इसको जोड़ के देखेंगे तो एक दिशा मिलती है जिस रास्ते पे चल के आप आगे अच्छा पैसा कमा सकते हैं या अपने को नुकसान करने से बचा सकते हैं। बिज अड्डा में आज इतना ही, इजाज़त दीजिए, धन्यवाद, नमस्कार।